इंटरव्यू के इस भाग के प्रायोजक हैं एरिका मेडिवल और super specialist hospital and Fatamohal योग। नमस्कार, vyomtv के पेज पर मैं उमेश श्रीमान आपका स्वागत करता हूं। 2024 की राजनीति की गोलबंदी अनेक पार्टियों के द्वारा अनेक स्तर पर की जा रही है, लेकिन हम बात करेंगे धनबाद और गिरिडीह का। तो जिस तरह का समीकरण महागठबंधन या एनडीए के प्रत्याशी की तरफ से किया जा रहा, मुझे लगता है यह जनता को समझने की बात है। इन्हीं सारी चीज़ों को लेकर आज हमारे साथ हैं रणविजय_सिंह जी। पहले तो हम लोग जानने की कोशिश करेंगे, भैया क्या कुछ सुखद अनुभव इस लोकसभा में रहेगा? पहले तो आपका स्वागत रहेगा।
धन्यवाद और आपके पूरे टीम के साथियों को हमारे तरफ से। और
कहाँ कहाँ घूम कर आए, दिल्ली रांची सुने के गए थे, कहीं ना कहीं राजनीतिक समीकरण को उसको हम समझ लें या कुछ और भी अनुभव रहे?
नहीं देखिए, कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ हूँ तो स्वाभाविक तौर पे राजनीतिक माहौल चल रहा है पूरे देश में। तो अपने एआईसीसी में गया था, प्रभारी से मिला और सब कुछ से मिल करके जो देश का जो आबो हवा है किसी से छिपा हुआ नहीं है, आप देख रहे हैं और अच्छा है।
अच्छा, महागठबंधन को लेकर जब हम लोग बात करते हैं तो प्रत्याशी को हमेशा घोषित करने में लोग इतना देर क्यों कर रहे हैं? क्या एक प्रॉपर उसका कंपाइलमेंट सिस्टम चल रहा है या क्यों कहें कि एनडीए के खिलाफ खड़ा करने में दिक्कत हो रही है?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एनडीए के खिलाफ क्या, देखिए जब आप राजनीति में हो तो राजनीति का एक सीन बनता है, रणनीति के तहत हर एक पार्टियां अपना काम करती हैं। तो कहीं ना कहीं महागठबंधन के भी जो प्रत्याशी अब देख रहे हैं कि गिरिडीह का से मथुरा प्रसाद महतो जी अभी आए हुए थे, उनको डिक्लेयर कर दिया गया। अब धनबाद का पेच फंसा हुआ है, तो उच्च स्तर के जो नेतागण हैं, जो प्रभारी हैं, वो तय करेंगे और हमको लगता है कि दो तीन दिनों में ये स्पष्ट हो जाएगा।
अच्छा, गिरिडीह में कौन सा ऐसा मूल बिंदु आप लोगों को कमजोर पड़ रहा है जहां लग रहा महागठबंधन की ओर लोगों का झुकान ऑटोमेटिकली बढ़ेगा और वो वोट में उसको परिणत कर पाएंगे?
देखिए, सबसे पहले भारत देश के अंतर्गत <clears throat> लोग बहुत भावुक होते हैं और सबसे बड़ा हम लोगों के लिए प्लस प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ के जो प्रत्याशी एनडीए के जो हैं वो बाहर के प्रत्याशी हैं। आप उन्हें बाहर के प्रत्याशी आप बोल सकते हैं क्योंकि वो यहाँ के रहने वाले नहीं हैं, रामगढ़ से आते हैं और यदा कदा हमें लगता है कि पाँच साल के दरमियान इस क्षेत्र में कभी कभार ही वो देखने को मिले हैं। और मथुरा महतो जी इस माटी के लाल हैं और हमेशा सुबह छः बजे से ही वो लोगों की सेवा में हाजिर रहते हैं, अपने घर में लग जाते हैं और दस बजे निकल जाते हैं।
अच्छा, पिछला पंद्रह साल का अगर हम बात करें उनका, तो कहीं ना कहीं विपक्ष भी और पक्ष दोनों की तरफ से हमलावर हैं कि अपने सल्तनत को खड़ा करने में जो मथुरा बाबूजी का काम रहा है वो ज़्यादा रहा, इसके बनिस्बत भी आम गरीब गुरबा लोगों के बारे में सोचते हैं। क्या आप इस चीज़ को मानते हैं या केवल एक विपक्ष की गोलबंदी है ये?
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
वो तीन तीन टर्म के विधायक रहे हैं, मंत्री रहे हैं, अगर लोगों के बीच में नहीं रहते, लोगों के काम नहीं आते तो लोग उन्हें नहीं पसंद करते हैं। आज उन्हें पसंद किए हैं, पार्टी भी सर्वे कराती है, पार्टी सर्वे में पाया कि नहीं ये लोगों के बीच में रहने वाले व्यक्ति हैं, इसलिए उन्हें टिकट भी मिला।
अच्छा, कांग्रेस से मनमुटाव चल रहा क्या? चौदह सीटों के शेयरिंग की बात जब हम करें तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि बैकफुट में कांग्रेस है क्या?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, आ, कोई मनमुटाव नहीं है, वो तो ऑलरेडी क्लियर हो चुका है और कहीं मनमुटाव का कोई ये नहीं है। अब सामंजस्य जहाँ नहीं बनना था वो पहले ही डिक्लेयर हो जाता, लेकिन अब तो हर एक जगह हर एक सीट पर सर्वे का बात हो चुका है।
अच्छा, अभी जो सांसद रहे सीपी चौधरी जी, वो एक लोगों के बीच में भेज रहे हैं जिसमें विकास की गाथा उन्होंने लंबा, मुझे लगता है चालीस से बयालीस पेज में लिखा है, तो उस किताब को कैसे देख रहे हैं या आपके नज़र में पड़ा है कि नहीं, ये जानना चाहेंगे।
नहीं, अभी तक तो किताब हमारे नज़र में पड़ा नहीं है। हाँ, लेकिन सुने हैं कि किताब बांटा जा रहा है और क्या विकास का गाथा है उसमें, वो तो किताब पढ़ने से ज़्यादा है कि पब्लिक जान रही है उनकी गाथा के बारे में कि।
अच्छा, महतो समीकरण रहेगा या फॉरवर्ड अगली पिछड़ी की बात होगी इस बार 2024 का रणनीति में?
देखिए, महागठबंधन के जो भी प्रत्याशी हैं, हम लोग देखिए एनडीए का जो भी पिछला दफ़ा जो भी मोदी जी का रहा तो डेवलपमेंट या किसी काम को लेकर के तो नहीं हुआ और अभी भी उनका एक ही मुद्दा है राम मंदिर, उसको उस चीज़ को लेकर के जा रहे हैं। लेकिन हम लोग डेवलपमेंट विकास कैसे हो, लोगों तक जन सुविधाएँ कैसे मुहैया कराई जाए, इस पर हम लोग
एक बात रहेगा कि अब की बार 400 पार का नारा बड़ा प्रचंड तरीके से है, कांग्रेस के के तरफ से 180 पार नहीं होने का नारा दिया जा रहा, तो ये जो डिफरेंस का गाथा है इसको किस तरीके से देख रहे हैं आप?
अब देखिए, आप 400 पार बोल दीजिए, 500 पार बोल दीजिए, अब अब अगर ईवीएम अगर सब सब कुछ सही रहा तो आपका 180 भी पार नहीं होगा।
ये देखिए, तो आप आरोप वाला बात आ गया, अब ईवीएम पर बात आ गई, जहां आपकी सरकार बन जाती है वहां तो ईवीएम ठीक रहता है और जहां नहीं बन पाती है वहां पर आरोप क्यों आ जाता है?
नहीं नहीं, कहीं कहीं बहुत सारे राज्यों में जहाँ भी चुनाव हुए हैं तो देखने को मिलता है न्यूज़ चैनल के माध्यम से ही कि वीवीपैट का कुछ अलग ही रहता है, ईवीएम का अलग रहता है, जहाँ हाथी दबाया जाता है वहाँ दो कमल निकल जाता है।
फूल निकल जाता
तो ये सब चीज़ हमारे जहन में है, इसलिए मैं इन बातों को मैं रख रहा हूँ।
अच्छा, क्या हम माने कि केला अगर डंटी से टूट जाए तो मुरझा जाएगा या वाकई पाँच साल की गाथा को लेकर वो हरा भरा दिखेगा?
अब देखिए, लोगों ने स्पष्ट सोच लिया है कि पैरासूट कैंडिडेट नहीं चलेगा और केला ऐसे ही मुरझा चुका है।
अच्छा भैया, किनको कह रहे हैं पैरासूट कैंडिडेट, हम नाम जानना चाहेंगे।
तो जो एनडीए के प्रत्याशी हैं।
सीधा सीधी। अच्छा, एनडीए का एक कमी हम आपके तरफ से जानना चाहेंगे जो पिछले पाँच साल के अंदर पूरे देश में दिखा।
पूरे देश में ईडी सीबीआई का इस्तेमाल किया गया, विकास नाम के नाम पर कोई भी कार्य नहीं हुआ, सिर्फ हिंदू मुसलमान हुआ।
सिर्फ आप जब गवर्नमेंट जब बनी तो उस वक्त पेट्रोल डीजल का भी दाम बढ़ा दिया गया, हर एक खाद्य सामग्री का भी दाम बढ़ा दिया गया। उसके बाद जब चुनाव जब अनाउंस हुआ तो हर एक चीज़ को कम कर दिया गया। तो पब्लिक बेवकूफ़ नहीं है, हर एक चीज़ को समझ रही है। और आप अभी कहीं भी आप डेवलपमेंट के मुद्दे पर या किसी भी विकास के बात की बात आप नहीं कर रहे हैं, आप मंदिर मस्जिद की बात कर रहे हैं, कौन मछली खा रहा है, कौन मीट खा रहा है, उसकी बात कर कर रहे हैं। आप समझ सकते
अच्छा, नवरात्र में भी मछली कोई खाकर फोटो डाल रहा हो एरोप्लेन के केबिन से, तो कहीं ना कहीं लगता है कि हिंदू धर्म को आस्था अभी छठ का समय, नवरात्रि का समय आहत होते हैं कि नहीं?
नहीं नहीं, ये ये आ, आ, बिल्कुल आहत होने वाला बात है, लेकिन <clears throat> Tejashwi ji का जो भी ये वीडियो आया है आया है वो नौ तारीख को भले उन्होंने डाला है, लेकिन वो वीडियो आठ तारीख का है, नवरात्रा से पहले का, ये पुराना वीडियो है।
पुराना है ये।
तो हम हम तो बोल रहे हैं कि ये मुद्दा से भटकाने के लिए ये सब प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा
अच्छा, क्या कुछ अंतिम प्रश्न रहेगा, क्या कुछ गिरिडीह की जनता से आप अपील करेंगे, क्योंकि आप भी बिहार जनता खान मजदूर संघ और एक बड़ी परिपाटी को लेकर चल रहे हैं कोलियरी के अंतर्गत।
है। देखिए, हमारा लोगों से यही आग्रह रहेगा कि महागठबंधन के जो प्रत्याशी हैं मथुरा महतो जी, उनको भारी से भारी बहुमत दे करके उन्हें विजय बनाएं, दिल्ली भेजें। जो कोलियरी क्षेत्र में मजदूर वर्ग में जो वक्फ की भी स्थिति जो रहती है, उसको ये वहाँ लोकसभा में उठा करके काम करने का काम करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। जिस तरीके से राजनीति का स्तर अपने स्तर पर 2024 की गोलबंदी का बात है, एक बात तो सीधा कहेंगे श्रीमान, 2024 की राजनीति में महागठबंधन और एनडीए के जो भी प्रत्याशी होंगे उनको कड़ी मशक्कत जयराम महतो के नाम से जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि लोकल, स्थानीय और विस्थापित का मुद्दा जिस तरीके से उन्होंने भाषा के नाम पर गरमाया, अब तो 25 मई को ही पता चलेगा। जय हिंद श्रीमान।